जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे नियोजित शिक्षकों को लेकर। एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। देखिए, नियोजित शिक्षकों को पहले ऐसा बोला जा रहा था कि बिना कोई परीक्षा दिए राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाएगा, पर अब ऐसा नहीं है। नीतीश कुमार अपना मंशा साफ कर दिए और नीतीश कुमार ने कहा है कि अब एक परीक्षा देना होगा तभी जाके राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा और बाकी सारी सुविधाएँ मिलेगी। और एक परीक्षा का नाम दिया गया है सक्षमता परीक्षा, यानी कि जो नियोजित शिक्षक है, अगर आप राज्यकर्मी का दर्जा हासिल करना चाहते हैं तो क्या आप सक्षम हैं या नहीं, पहले उसके लिए एक परीक्षा देना होगा। वही उसी को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है। देखिए, नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी सहित अन्य सुविधाएँ प्रदान करने हेतु विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 के तहत, देखिए 2023 यहाँ पे इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये ड्राफ्ट 2023 में ही बनकर तैयार हुआ था, उसी को आगे बढ़ाया जा रहा है। के तहत सक्षमता परीक्षा आयोजित करने की जिम्मेदारी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी कि BSEB को दे दिया गया है। ठीक है, समझ में आया आपको। अब जो है सक्षमता परीक्षा कौन लेगी, तो ना तो बीपीएससी लेगी और ना ही कोई अदर बोर्ड लेगा, अब लेगा ये BSEB। ठीक है, आगे अगर हम लोग देखें तो इस इसका अर्थ स्पष्ट है कि सक्षमता बीपीएससी जैसे ना तो कठिन होगी और ना ही एससीईआरटी जैसा आसान होगा। मतलब अगर बीपीएससी लेती तो बताइए आपको बीपीएससी का लेवल बहुत ज़्यादा कठिन होगा और एससीईआरटी अगर लेता तो वो बहुत आसान लेता। तो इसीलिए BSEB को दिया गया ताकि वो बहुत ही सही से और जेन्युइन तरीके से ये सक्षमता परीक्षा को ले। BSEB का पिछले कई वर्षों का जो ट्रेंड रहा है वह एक मानक स्थापित करने का रहा है, यानी कि लाखों विद्यार्थियों का शीघ्रता से परीक्षा लेने एवं परिणाम देने का लंबा अनुभव प्राप्त हुआ है। कुछ दिन पहले भी आपको पता होगा एस्टेट का कम से कम 4 लाख से ज़्यादा एस्टेट विद्यार्थियों का बहुत ही जल्द एग्जाम लिया और बहुत ही जल्द आपको रिजल्ट भी दे दिया गया बहुत ही अच्छे से। तो ये सबको ध्यान में रखते हुए ये परीक्षा जो है BSEB को दिया गया है। नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, सबसे बड़ी बात विकल्पों की संख्या 4 ही रहनी चाहिए, जो कि पेपर को काफ़ी हद तक आसान कर देगा। देखिए, नेगेटिव मार्किंग कर देने से तो मुझे लगता है लगभग 80% जो है नियोजित शिक्षक हैं इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ कि वो आ, मतलब सक्षम नहीं है, लेकिन हाँ नेगेटिव मार्किंग होने से बहुत ज़्यादा थोड़ा सा टफ हो जाता है कंपटीशन, ठीक है, और जो वो एग्ज़ाम का जो पैटर्न होता है वो भी, तो इसलिए नेगेटिव मार्किंग को नहीं रखा जाएगा। बोर्ड के पास लगभग 50 दिन का समय है। लोकसभा चुनाव 2024 के आदर्श यानी कि आचार संहिता लागू होने में लोकसभा चुनाव 2019 के आदर्श आचार संहिता 10 मार्च 2019 को लागू हुआ था, तो उसी को ध्यान में रखते हुए ऐसा लग रहा है कि मार्च के आसपास ही आचार संहिता लगेगा। 2024 का जो लोक इलेक्शन है, लोकसभा इलेक्शन है, तो उससे पहले ही यानी कि 50 दिनों का समय है ये एग्ज़ाम को कंडक्ट कराकर रिजल्ट दिया जाए।